चनपटिया का कुख्यात 25,000 रूपय का इनामी अपराधी रवी कुमार सिंग हुआ गिरफतार बेतिया से आफ्ताप सिद्धीक की रिपोर्ट बेतिया सदर SDPO महताब आलम ने प्रेस कॉन्फरेंस कर दी जानकारी बेतिया बता दे कि आज बेतिया सदर SDPO महताब आलम ने प्रेस कॉन्फरेंस कर जानकारी दी की चनपटिया थाने ने एक कुख्यात अपराधी जिसका नाम रवी कुमार सिंग है जिसका आपराधिक इतिहास रहा है और जिस पर 25,000 रुपय का इनाम का घोशना था उससे चनपटिया थाना ने गिरिफ्तार कर लिया है इसके अतिरिक्त SDPO महताब आलम ने बताया कि शो जगदेशपुर ने नौतन जगदेशपुर मार्ग में धनवती के पास से 233 लीटर विदेशी शराब भी बरामत किया जहां से शराब कारोबारी पुलीस को चक्मा देकर भागने में सफल रहा जिसकी तलाश जारी है 2024 को चनपटिया में कैतफलिया एक जगह है वहाँ पर पुरुख के भूमी विवाद को लेकर कुछा समाजिक तत्मों के द्वारा एक निर्माना धिन मकान जो था रूट के किनारे बन रहा था वहाँ पे कुछ तोड़ फोड़ की गई थी और इसी घटना में गोली बारी की विवाद सामने आई थी जिसको लेकर चनपटिया थाना कांड संक्या 32,024 साथ नामज़त अभ्यूक्तों के विरुद और कुछ अग्यात के विरुद धर्ज किया गया था इसी में से एक अभ्यूक्त रवी कुमार सिंग और सावन सिंग जिसकी उमर करक परीबं 30 वर्श है पिता आजय कुमार सिंग ये सिनवरिया चनपटिया करने वाला इसी गिरफ्तारी हुई है और ये 25,000 रुपय का इनामी अपरादी भी था और पुरुद के कई कांडों में इसमें ये जिल जा चुका है आज एक और इंफॉर्मेशन है वो जगदीशपूर से संबंदित है कि कल जगदीशपूर में वो एक गुप सूशना के आधार पर इसे चो जगदीशपूर के द्वारा एक कुछ शराब की ब्रांदगी की गई है जिसमें सूशना मिली थी कि गाड़ी पर कुछ शराब को लेकर कुछ शराब कारोबारी वो नौतन के रास्ते से इस तरफ आ रहा है जगदीशपूर होते हुगा हैंगे तो नौतन जगदीशपूर रोड में धनौती के पास इन्होंने मतलब घात लगा जो है अपने सारे फोर्स के साथ वहां पे बेतिया से आफताफ सिद्धिकी की रिपोर्ट आई एंडी 365